जय हिंद छात्रों, मैं Ishar अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। और मैं ये हमेशा आप लोगों से कहता हूं कि अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए और साथ में उसे एक युद्ध स्तर पे लेके जाइए। बहुत सारे छात्रों को मैं शुभकामनाएं देना चाहता हूं जो भारतीय भूगोल का हमारा सेशन चला उसको कंटिन्यू जो है वो फॉलो किए और जो है निरंतर जो है वीडियो देखते रहे और अपनी तैयारी बेहतर करते रहे। और एक निवेदन करना चाहूँगा, जो जो छात्र जो है आपका निरंतर रूप से इसकी तैयारी कर रहा है और इसे देख रहा है कि जो लास्ट में पूछा गया प्रश्न होता है उसका आंसर जरूर दें कमेंट बॉक्स में, ताकि मुझे भी पता चल सके कि बच्चे कितने इंटरेस्टेड हैं अच्छी तरह से, और साथ में आपका भी आकलन होगा कि आपने उस सत्र को अच्छी तरह से किया या आप कैजुअल तरीके से पढ़ रहे हैं। ठीक है, एक नॉर्मल वे पे जो है पढ़ लिए भाई और परीक्षा निकालना है कभी भी निकलेगा, ऐसा नहीं। मैं बार बार बोलता हूँ प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी एक युद्ध स्तर पे करिए, अधिकारी बनना है मतलब बनना है। ठीक है, आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी। और मैं हमेशा आप लोगों के लिए एक अनमोल वचन लाता हूँ, एक शुभ विचार लाता हूँ, जो कि कुछ इस प्रकार से है, यहाँ देख सकते हैं, जो अपने जीवन में कठिनाइयों से टकराते हैं। याद रखिएगा छात्रों, जो भी व्यक्ति अपने जीवन में कठिनाइयों से टकराते हैं वही विकास के पथ पर आगे बढ़ पाते हैं। याद रखिएगा, परिस्थिति कोई भी हो, परीक्षाएं निरंतर हो रही हैं, अपना थोड़े-थोड़े स्तर पे आकलन कीजिए। और जो ये smart state sorry smart study based जो ये सेशन चल रहा है एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट में, है ना, तो इसे जो है कंटिन्यू फॉलो करते जाइए। सारा चीज़ आपको Competition Community जो है फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब के माध्यम से आपको प्रोवाइड कर रहा है। ओके, अब जो है जो छात्र इसे पहली बार देख रहे हैं उनसे मैं निवेदन करना चाहूँगा कि सबसे पहले तो वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और निरंतर जो है आप भारतीय इतिहास से लेकर आपका भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय भूगोल, जीएस का सारा पोर्शन जो है इसमें कवर कराया जाएगा आप लोगों को। ओके, आशा करता हूं इतनी बातें आपको समझ में आई होगी। आइए, आज से हमारा स्टार्ट होने वाला है भारतीय इतिहास। पहले उसे आसान तरीके से समझेंगे कि प्रोग्राम कैसे होने वाला है, उसके बाद जो है हम डिटेलिंग देखेंगे, साथ में डिटेलिंग्स भी है इस क्वेश्चन फॉर्मेट के साथ, डिटेलिंग देखेंगे, देन क्वेश्चन करेंगे, तो सारी चीजें हम स्मार्ट वे पे याद करते जाएंगे। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। ये रहा हमारा Question Session Program जो कि चल रहा है निरंतर। भारतीय भूगोल इससे पहला हुआ है, पहले हुआ है। और जो छात्र पहली बार अगर इतिहास देख रहा है वो भारतीय भूगोल को पहले अच्छी तरह से कवर करे। सारा सब्जेक्ट आपका यूट्यूब के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छी तरह से आपका कवर होते जाएगा। और उन बच्चों से निवेदन करना चाहूँगा, बार बार मैं बोल रहा हूँ कि अगर जो वीडियो देख रहा है वो कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दे। ओके, आइए तो इसे समझते हैं। भारत का इतिहास हमारा क्या है, सब्जेक्ट है। अब हमारा भारतीय इतिहास सब्जेक्ट है, ये तो क्लियर है, मैंने बताया था कि सारे सब्जेक्ट के सारे टॉपिक्स कवर कराए जाएंगे। आप पहला वीडियो देखेंगे तो उसमें प्रोग्राम को और अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अब जो है इसे हम तीन पार्ट में डिवाइड कर दिए, तीन भागों में विभक्त कर दिए। पारंपरिक रूप से ऐसा तो हर एक छात्र पढ़ता होगा जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है, और जो पहली बार अगर देख रहा होगा तो आसानी से समझ सकता है। देखिए, पहले हम एंशिएंट history कवर करेंगे, प्राचीन भारत का इतिहास, then medieval history, मध्यकालीन भारत का इतिहास, फिर उसके बाद जो है आधुनिक भारत का इतिहास। अब ये एक साथ नहीं होगा, इसके topic wise questions होंगे। कैसे? मैंने प्राचीन भारत का इतिहास आप लोग को स्टार्ट किया Competition Community के माध्यम से, तो पहला हमारा stone age कवर होगा, stone age है ना, पाषाण काल। उसके बाद आपका indus valley civilization, then उसके बाद आपका ऋग्वैदिक इरा, और सारे टॉपिक धीरे धीरे आते जाएंगे। आशा करता हूं इतना आप लोगों को समझ में आया होगा। मिडिवल history स्टार्ट करेंगे जैसे हम, तो मिडिवल history स्टार्ट होने से पहले आप लोग को बताया जाएगा कि मिडिवल history के आपके स्रोत कहाँ से प्राप्त होते हैं, then उसका भी टॉपिक है एक प्रकार का। उसके बाद जो है आपका इसमें जो है गुलाम वंश, गुलाम वंश से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, दिल्ली सल्तनत से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश, सारे वंश जो है उसके क्वेश्चन जो प्रतियोगी परीक्षाओं में कवर किए जा पूछे जाते हैं उन सबको स्मार्ट बेस पे हम देखेंगे, ठीक है, करेंगे। और जो पूछे जा सकते हैं उन तथ्यों को भी जो है डिटेलिंग हो रही है, ठीक है। उसके बाद आपका मॉडर्न history, इसे तो आप जानते ही हैं, ठीक। तो इस प्रकार से जो है आपका कवर होते जाएगा। ओके, तो आशा करता हूं इतना सारा चीज आप लोग को समझ में आया होगा। आइए स्टार्ट करते हैं प्राचीन भारत का इतिहास। ये रहा हमारा प्राचीन भारत का इतिहास। मैं फिर से बता देता हूं एक बार, भारत का इतिहास जो है हमारा विषय है। प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, एंशिएंट पोर्शन कवर कर रहे हैं। पाषाण काल का भाग वन है ये, stone age का पार्ट वन है, पार्ट टू भी इसका आएगा, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस इसमें है और कुछ क्वेश्चन जो है उसमें रहेंगे, कुछ डिटेलिंग्स इसमें है, कुछ डिटेलिंग्स उसमें रहेंगे, ठीक है। इस प्रकार से दो पार्ट में पाषाण पाषाण काल जो है हमारा कंप्लीट हो जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। उसके बाद है प्राचीन भारत का इतिहास। प्राचीन भारत का इतिहास भी जो है आपका वो भी तीन भागों में विभक्त है। सर बोलोगे सर कितने भाग में विभक्त करोगे? अरे भाई एक स्मार्ट वे पे चलेंगे ना, सारा स्ट्रक्चर तैयार करेंगे सबसे पहले कि पढ़ना क्या क्या है। अब सब चीज को, इतिहास को पढ़ लेना उचित नहीं है, ठीक है। जहां से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और कहां जहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उन तथ्यों को जानना सबसे ज्यादा जरूरी है। क्वेश्चन analysis सबसे ज्यादा जरूरी है अगर आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, यहाँ दिखाई दे रहा है प्राग ऐतिहासिक काल का प्री हिस्टोरिक एज, ठीक है, जिसमें आप प्री हिस्टोरिक एज या प्राग ऐतिहासिक काल उसे कहा जाता है जिसके कोई लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होते, ठीक है। पुरातात्विक खुदाई के द्वारा जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं उन्हीं को आपका प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। एकदम इजी वे पे याद रखना है, छोटी छोटी चीजें, ठीक है, ज्यादा डिटेलिंग नहीं। वन डे एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो सारी चीजों को जो है जितना आसानी से पढ़ेंगे उतना बेहतर होगा। ओके, तो आपका प्री हिस्टोरिक एज क्या है कि आपका जिसके लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होते। आद्य ऐतिहासिक काल या आपका प्रोटो हिस्टोरिक एज उसे कहा जाता है जिसके लिखित साक्ष्य प्राप्त होते हैं लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सकता, ठीक है। इस प्रकार से याद रख सकते। पहला क्या बोला मैंने, जिसके लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होते हैं आपका प्रागैतिहासिक काल। आद्य ऐतिहासिक काल उसे कहा गया है आपका जिसके लिखित साक्ष्य प्राप्त होते हैं लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सकता। इसे ताम्र पाषाण कालीन, सॉरी, ताम्र ताम्र कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है इसे, ठीक है। कांस्य की खोज हो गई थी, ताम्र की खोज हो गई थी, इसीलिए इसका नाम भी रख दिया गया है ताम्र कांस्य युगीन सभ्यता। indus valley civilization इसके अंतर्गत आता है, पाषाण काल इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। टॉपिक एक एक ही याद रखेंगे, पढ़ने के लिए बहुत सारा है इसमें, ठीक है। तो इतिहासकार नहीं बनना है, इतिहासकार नहीं, परीक्षा निकालना है, ठीक। अब यहाँ देखिए ऐतिहासिक काल ऋग्वैदिक एरा से स्टार्ट हो गई, ठीक है। लिखित साक्ष्य प्राप्त होते हैं, लौकिक साहित्य, यात्रा वृत्तांत, वेनसांग का नाम सुने होंगे, ठीक है। तो उन सब सारी चीजों के क्वेश्चन जो है एंशिएंट history से, एंशिएंट पोर्शन से पूछा जाता है, उसे हम इसमें करेंगे, ओके। तो आइए, इतना आप लोग को समझ में आया होगा, स्टार्ट करते हैं। ये रहा हमारा भारत का नक्शा। मैं बार-बार बोलता हूं कि सारी चीजों को हमें मैप ओरिएंटेड याद रखना है, जिससे कि जब हम पेपर हॉल में बैठे हैं तो हमारा प्रेशर जो है वो रिलीज हो और हम सही तरीके से सही जगह पहुंच जाए और आपका क्वेश्चन हमारा बन जाए, ठीक है। तो आइए कुछ इस प्रकार समझते हैं। यहाँ दिखाई दे रहा है आपको ये भारत का इस प्रकार से नक्शा यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस प्रकार से समझ सकते हैं, इस प्रकार से भारत स्थित है। अब यहाँ पाषाणकालीन स्थल या आपका प्रागैतिहासिक काल अगर पहले हम निकालते हैं, प्रागैतिहासिक काल का मतलब होता है जो पुरातात्विक खुदाई द्वारा जिसके साक्ष्य प्राप्त होते हैं, ठीक। तो भारत के दृष्टिकोण से पढ़ना, भारतीय इतिहास पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम वर्ल्ड history तो पढ़ नहीं रहे हैं। तो याद रखना है कि कहाँ कहाँ से कौन कौन से नगर है, मतलब कौन कौन सी जगह है जहाँ से कि प्रागैतिहासिक काल के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, मतलब पाषाण काल के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो देखो पाषाण का मतलब क्या होता है, सबसे पहले बताओ। पाषाण का मतलब होता है पत्थर। तो पत्थरों से जो साक्ष्य प्राप्त होते हैं वो क्या कहलाएंगे आपका, पाषाण काल के साक्ष्य, ठीक है। अब जो है ये कैसे पता चलता है सर पत्थर मिल गया तो कैसे जो है आपका इसको डिफाइन कर दिए कि पत्थर जहां से मिले वहां से पाषाण काल हो गया। पत्थर तो आज भी हमारे आसपास मिलते हैं, मतलब पाषाण कालीन थोड़ी ना, ठीक है। तो इससे याद रखना है एक मेथड होता है यूरेनियम मेथड, ठीक है। क्या बोला मैंने, यूरेनियम मेथड जो होता है आपका, उसके द्वारा पत्थरों की आयु ज्ञात की जाती है। क्या ज्ञात की जाती है? पत्थरों की आयु ज्ञात की जाती है, उनकी उम्र ज्ञात की जाती है, जिससे पता चलता है कि ये पाषाण काल से संबंधित है। ओके, इतना समझ में आया। अब देखो यूरेनियम मेथड समझ में आया, आगे में इसका डिटेलिंग भी है, प्रश्न भी करेंगे, लेकिन थोड़ा-थोड़ा अभी दिमाग में सेट करना है। तो यूरेनियम मेथड से पता किया गया कि आपका भारत में कहाँ-कहाँ से पाषाणकालीन स्थल प्राप्त हुए, ठीक। देखो आपका ये है नर्मदा नदी, भारतीय भूगोल की, यहाँ अमरकंटक से निकलेगी आपका, ये छत्तीसगढ़ वाला पोर्शन है, मान के चलो यहाँ से निकली नर्मदा नदी अमरकंटक से। तो नर्मदा घाटी वाला जो पूरा क्षेत्र है वो पाषाण काल के स्थल से पूरा परिपूर्ण है, भंडारण है वहां से पाषाण काल स्थल, ठीक है। पाषाण काल स्थल वहां पूरा भंडारण है, आपको वहां मिलेगा, ठीक है। अब भंडारण से इकोनॉमिक्स में मत चले जाना, सिर्फ समझने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। वहां आपको भरमार मिलेगी, ठीक। तो ये आपका ये वाला पोर्शन याद रखेंगे, आपका यहाँ मिलेगा भीमबेटका, सुनना है अभी सिर्फ खाली, ठीक है।
बाकी सारा मैपिंग मैपिंग में आपको याद कराने का गारंटी मेरा, ठीक। तो यहाँ देखिए भीमबेटका, आपका आदमगढ़ वाला इलाका, ठीक। उसके बाद हथनौरा मिलेगा यहाँ, ठीक है। तो ये सब जो है आपका ताम्रपाषाण नवदा टोली, ताम्रपाषाण कालीन बताऊंगा अभी, जब तांबे की खोज कर ली इंसान ने तो नवदा टोली वाला क्षेत्र प्राप्त हुआ यहाँ से, ठीक है, जो ताम्रपाषाण कालीन युगीन साक्ष्य प्राप्त हुए हैं यहाँ से, ओके। तो इस प्रकार से याद रखना है। सबसे पहला दिमाग कहाँ जाएगा हमारा, नवदा टोली, सॉरी नवदा टोली बोलता हूँ आपका, नर्मदा घाटी क्षेत्र, मतलब आपका मध्य प्रदेश। देन उसके बाद याद रखना है उत्तर प्रदेश, याद रखना है, ठीक है। उत्तर प्रदेश से खेती से याद रखना है, रिलेट करना है, पहले सेट करना है दिमाग में। अगर बोले जाएगा कि सबसे पहले दिमाग कहाँ जाना चाहिए तो हमारा मध्य प्रदेश में। सेकंड वाला जो अप्रोच क्या होना चाहिए हमारा, सेकंड अप्रोच होना चाहिए आपका कहाँ, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में याद रखना है लुहरा देव कोल्डी हवा, क्या याद रखना है, लुहरा देव और कोल्डी हवा। दोहराते जाना है मेरे साथ, सारी चीजें दोहराना है, ओके। याद कराने का गारंटी मेरा है, ठीक है। तो आपका क्या हुआ, क्वेश्चन कराऊंगा, सारी चीजें याद होते जाएंगी। तो आपका लुहरा देव और आपका कोल्डी हवा कहाँ याद रखना है, उत्तर प्रदेश, ठीक है। उसके बाद आपका सीधा जाना है ये वाला क्षेत्र, दक्षिण जाएंगे जी। सबसे पहले क्या हुआ, मध्य, मध्य के बाद कहाँ गए, थोड़े पूर्वोत्तर एरिया तरफ, ठीक है। ओहो नाराज हो गए बोल महोदय, कोई बात नहीं, ठीक है, दिखाई दे रहा है सबको, कोई बात नहीं, चलो वापस आते हैं। अब क्या हुआ, उत्तर प्रदेश तरफ चले गए अपन, है ना, आपका उत्तर पूर्वी क्षेत्र, ठीक है, इस प्रकार से पहले कहा मध्य में, फिर उत्तर पूर्वी, फिर दक्षिण में आ गए। दक्षिण में याद रखना है नागार्जुन कोंडा और आपका याद रखना है पल्लवरम, नागार्जुन कोंडा और पल्लवरम। स्थान याद रखना है, अब जगह से रिलेशन पूरा मैं करवा के कि कौन सा स्थल किस काल से संबंधित है, सबके दिमाग में जो आपका ज्ञाता लोग होंगे, जो छात्र पहले से पढ़ चुके हैं, वो सारे जो ये बोल रहे हैं सर साक्ष्य बताओ कि मध्य पाषाण काल का कौन सा है, पूरा पाषाण का कौन सा है, आपका उत्तर पाषाण का कौन सा है, नौ पाषाण काल का कौन सा है, ताम्र पाषाण युगीन साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होते हैं, सब याद कराऊंगा। पहले क्या है, यहाँ जो है आपका फ्रेशर्स भी देख रहे हैं इसे और साथ में जो है इंटेलिजेंट बच्चे लोग भी देख रहे हैं, ठीक है। तो क्या हुआ याद रखना है यहाँ नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश और पल्लवरम याद रखना है आपका तमिलनाडु। इस प्रकार से याद रखना है, पहुंचना है जगह में, ठीक। और सबसे अगर इंपॉर्टेंट जिससे प्रश्न हमेशा देखने को मिलता है तो पाकिस्तान में, लेकिन आपका इसे हमें हमेशा पूछता है पाकिस्तान बलूचिस्तान वाले एरिया में आपका है मेहरगढ़, ठीक है, जहां से आपका पाषाण काल से लेकर मुगल काल तक के, बताया मैं आपको डिवाइड किया, ठीक है, दिल्ली सल्तनत तो मुगल काल तक के, के साक्ष्य जो है कहाँ से सॉरी यार माफ करिएगा, मुगल काल से तक के तो नहीं मिलता है, धोखे से निकल गया, ठीक है, वो आपका alexander कनिंघम साहब याद आ गए, ठीक है, क्षमा चाहूंगा। पाषाण काल से लेकर आपका सिंधु घाटी सभ्यता तक के, ठीक है, इसके लिए क्षमा चाहूंगा। पाषाण काल से जो है आपका सिंधु घाटी सभ्यता के साक्ष्य हमें मेहरगढ़ बलूचिस्तान से प्राप्त होते हैं, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है, ओके। तो इतना तथ्य हमें अभी याद रखना है फिलहाल, ठीक है। उसके बाद जम्मू कश्मीर में याद रखना है आपका, ये वाला एरिया जम्मू कश्मीर का है, यहाँ से याद रखना है बुर्ज होम, क्या याद रखना है, बुर्ज होम, ठीक है। तो क्या क्या याद कराया मैंने, नर्मदा घाटी क्षेत्र, आदमगढ़ भीमबेटका वाला क्षेत्र, फिर उसके बाद हम कहाँ गए, उत्तर पूर्व गए, ठीक है। उत्तर पूर्व में क्या याद रखा, कोल्डी हवा और आपका लोहरादेव। दक्षिण में आए, दक्षिण में याद रखा क्या आपने, पल्लवरम और आपका नागार्जुन कोंडा। पाकिस्तान बलूचिस्तान में गए, जहां मैंने बताया, जिसके लिए मैंने क्षमा याचना की कि आपका पाषाण काल से लेकर आपका हड़प्पा सभ्यता तक के साक्ष्य प्राप्त होते हैं मेहरगढ़ से पाकिस्तान बलूचिस्तान में। इतना सेट हुआ दिमाग में, सारा याद कराने का गारंटी मेरा है, ठीक है। आगे आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका प्राग ऐतिहासिक काल। अब इसको आराम से समझते हैं। इतना तो याद रखना है कि पाषाण काल का, पाषाण का मतलब होता है पत्थर। यहाँ देखें हम इतना डिटेलिंग एक बार रिवाइज कराता हूँ। पाषाण का मतलब होता है पत्थर, और जो पत्थर से साक्ष्य प्राप्त होते हैं, पूरा पुरातत्व साक्ष्य प्राप्त होते हैं, उसे आपका पाषाण काल से संबंधित माना जाता है, जो कि प्राग ऐतिहासिक काल के से रिलेटेड है। और यूरेनियम मेथड जो मैंने आपको यहाँ बताया, यूरेनियम मेथड द्वारा जो है इसकी, इसका, इसकी आयु का पता लगाया जाता है, ठीक है। अब जो है यहाँ से प्राप्त होता है, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं प्राग ऐतिहासिक काल। प्राग ऐतिहासिक काल मतलब क्या होगा आपका, प्री हिस्टोरिक एज, ठीक है। इससे पूछता है प्राग ऐतिहासिक काल को और क्या कहा जाता है, तो प्री हिस्टोरिक एज कहा जाता है, कहा जाता है। ऐसे प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो याद रखिएगा 1850, 1863 में रॉबर्ट ब्रूस फुट ने सबसे पहले पाषाणकालीन स्थल प्राप्त किया। किसने? 1850, 1863 में रॉबर्ट ब्रूस फुट ने सबसे पहले क्या प्राप्त किया? पाषाणकालीन स्थल, ओके। और याद रखिएगा छात्रों, अगर बोलेगा भारतीय पुरातत्व के पिता या जनक किसे कहा जाता है, तो सर alexander कनिंघम को कहा जाता है, जो कि भारतीय पुरातत्व विभाग मतलब आपका आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पहले महानिदेशक थे। और जहां मैंने त्रुटि की थी वो इन्हीं के बारे में है। याद रखिएगा कि पाषाण काल से लेकर आपका मुगल काल तक के, के सारे पुरातात्विक खोज इन्हीं के नेतृत्व में हुए, जो कि भारत के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये यहाँ दिखाई दे रहा है सर alexander कनिंघम। अब देखिए, अध्ययन को और मतलब अच्छा बनाने के लिए मैंने स्टार्ट में किया कि आपका पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल, बार बार जो है सर आप बहुत सारे भागों में विभक्त कर देते हैं, तो एकदम बेसिक से चलना है और आसानी से कहानी समझना है। वैसे ये कहानी समझने योग्य तो है नहीं, किसी की कहानी तो पता नहीं चला है, है ना, पत्थर से साक्ष्य प्राप्त हुए तो, लेकिन इसे समझने के दृष्टिकोण से कैसे समझा जा सकता है। आइए, पूरा पाषाण काल अब यहाँ दिखाई दे रहा है पैलियोलिथिक पीरियड। ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। पूरा पाषाण चाहे चाहे वो आपका हिंदी मीडियम छात्र हो या इंग्लिश मीडियम छात्र हो, दोनों फॉर्मेट में इसको तो कम से कम याद रखिए, ठीक है। तो आपका पूरा पाषाण काल या पैलियोलिथिक एज, देन उसके बाद आता है मध्य पाषाण काल या मीसोलिथिक एज, या इसे ही कहा जाता है माइक्रोलिथिक एज, क्योंकि इस समय जो है आपका छोटे छोटे औजारों का निर्माण किया गया था। ये क्या है, मनुष्य के जीवन यापन के स्तर के अनुसार इसे बांटा गया। जैसे पूरा पाषाण काल मतलब पूरा पाषाण काल, मनुष्य का जीवन स्थिर था ही नहीं, अस्थिर था, तो इसे क्या संज्ञा दे दी गई, पूरा पाषाण काल। मध्य पाषाण काल थोड़ा सा सभ्य हुआ, छोटे छोटे औजारों का प्रयोग किया, हमें विजुअलाइजेशन करके अभी जो चित्र रखा है, चित्रण रखा है, उससे सारी चीजें और अच्छी से समझ में आई, लेकिन आपका इसे अभी समझना है। तो मध्य पाषाण काल माइक्रोलिथिक एज, ओके। उसके बाद आपका मिसोलिथिक एज भी कहते हैं इसे। अब होता है आपका नियोलिथिक एज या नवपाषाण काल, जब मनुष्य जो है का जीवन स्थिर हो गया, कबीलाई जीवन यापन करने लग गया। इस प्रकार से याद रखना है, इतना सबसे पहले दिमाग में सेट करो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम, पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण काल इसका डिटेलिंग देखेंगे, बार बार बोल रहा हूं, इसे क्या कहते हैं, पैलियोलिथिक एज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद इस काल में मानव का जीवन अस्थिर था, कहीं भी अपना आदि मानव का जीवन यापन करता था, खाना बदोश था, जो भी मिलता था खा लेता था, अब जहर को नहीं खा लेता था, ठीक है, लेकिन क्या करता था, शिकार प्रधान था, शिकार करके जो भी मिलता था, कोई सा भी जानवर मिलता था उसे खा जाता था, ठीक। और याद रखना है इस समय की सबसे बड़ी उपलब्धि जो है आग की खोज थी। अगर बोलेगा मनुष्य ने सबसे पहले किसकी खोज की, तो याद रखना है हमें आग की खोज सबसे पहले मनुष्य ने की, ओके। इतना बिल्कुल दिमाग में सेट करना है, ठीक। उसके बाद है खाना बदोश जीवन यापन का मानस मानव की सबसे बड़ी उपलब्धि आग की खोज की, ठीक है। उसके बाद जो है आपका इस समय मानव पत्थर बड़े बड़े औजार बनाता था, ठीक है, जिसके साक्ष्य हम पल्लवरम बताया ना आपका तमिलनाडु, तमिलनाडु का पल्लवरम जो है आपका कुल्हाड़ी सभ्यता के लिए प्रसिद्ध है, इसे आप नोट कर सकते हैं। इससे प्रश्न पूछा गया है कुल्हाड़ी सभ्यता से कौन सी, कौन सी जगह प्रेरित है, तो आपका तमिलनाडु में स्थित पल्लवरम जो है कुल्हाड़ी सभ्यता से प्रेरित है, ठीक है। तो आइए, तो मनुष्य बड़े बड़े जो है औजारों का उपयोग करता था, तो पल्लवरम याद रखिएगा, लिखना है। भीमबेटका याद रखना है, इसका सबसे बेहतर साक्ष्य प्राप्त हुआ, जो भी स्टार्टिंग में फ्रंट में जो चित्रण था ना, वो आपका भीमबेटका का ही था, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। तो कौन कौन सी दो जगह याद रखना है हमें, सिर्फ दो दो याद रखो, बाकी याद कराने का गारंटी मेरा, ठीक है। तो क्या हुआ, पहला आपका भीमबेटका और पल्लवरम, भीमबेटका और आपका पल्लवरम, कहाँ से, पूरा पाषाण काल, भीमबेटका और पल्लवरम, ठीक। और इस प्रकार से इसके साक्ष्य याद रखना। मानव की सबसे पहली खोज कौन सी है, तो आग की खोज की उसने, फ्लिंट, फ्लिंट मतलब होता है चकमक पत्थर, और चकमक पत्थर का उसने आविष्कार कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, आइए। अब देखो यहाँ महोदय हैं, ठीक, ये महोदय आगे भी देखने को मिलेंगे। इनकी सबसे उचित खोज क्या थी, आपकी आग की खोज की थी। सब बोलोगे सर इस समय तो मनुष्य जीवन यापन जो है खाना बदोश करता था, गुफा में रह रही है, तो अरे भाई ठंडी वगैरह लगेगा तो जाएगा ना, और नहीं जाएगा तो बस विजुअलाइज करना है कि सबसे बड़ी खोज क्या थी, आग की थी, ठीक है। ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, इत्मीनान से चलना है, ठीक है, सारा चीज कवर होगा। आगे बढ़ते हैं ये।
अगला है हमारा मध्य पाषाण काल, जिसको मिसोलिथिक एज कहा जाता है और माइक्रोलिथिक एज भी कहा जाता है, क्योंकि छोटे छोटे औजारों का उपयोग किया था। इस समय की सबसे बड़ी उपलब्धि थी आपका कि मनुष्य जो है आपका क्या करने लग गया, पशुपालन करने लग गया। और मनुष्य का सबसे पहला पालतू जानवर था कुत्ता, ठीक है, क्या था? कुत्ता, डॉगी, ओके। तो अब भाई डॉगी बोल दिया हूँ, अब कई लोग को कुत्ता को कुत्ता मत बोलो, डॉगी बोलो, इस टाइप का मेरे साथ घटना हो चुकी है, तो इसीलिए जो है मैंने इसको भी ऐड किया है। तो आगे बढ़ते हैं, आइए, ठीक है, ज़्यादा मत सोचो। तो पशुपालन स्टार्ट कर दिया छोटे छोटे और आज औजारों का उपयोग करता था, इसीलिए माइक्रोलिथिक एज कहा जाता है। और जो मनुष्य का सबसे पहला जानवर तो क्या था आपका? डॉगी, मतलब कुत्ता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है हमारा, यहाँ देखिए महोदय फिर से आ गए हैं, छोटे छोटे औजारों का उपयोग कर रहे हैं, ठीक है, तीर कमान वगैरह, और इस प्रकार से छोटे छोटे औजारों का उपयोग करने, पूरा पाषाण काल में बड़े बड़े औजारों का उपयोग करते थे, कुल्हाड़ी सभ्यता, पल्लवरम, लेकिन यहाँ जो है आपका छोटे छोटे आपका आ, मतलब औजारों का उपयोग करते थे। अब यहाँ से कौन कौन सी साक्ष्य प्राप्त होते हैं, याद रखिएगा मध्य पाषाण काल से, मध्य पाषाण काल में याद रखना है आपका लुहरादेव, ठीक है। अब इसे इसमें थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होगा, लेकिन याद रखना है आपका लुहरादेव और आपका जहां से कृषि के साक्ष्य प्राप्त होते, लेकिन कृषि जो है मध्य पाषाण काल के आपका स्टार्ट नहीं हुआ था, लेकिन लुहरादेव को जो है मध्य पाषाण काल में लिया जाता है, कोई बात नहीं। अब जो है यहाँ से कृषि से प्रश्न पूछता है तो इस प्रकार याद रखना है। और आपका क्या हो गया, मेहरगढ़, मेहरगढ़ जो है आपका मध्य पाषाणकालीन स्थल है, जहां से आपका पता चलता है कि आपका ये क्या था, माइक्रोलिथिक एज के अंतर्गत आता था। तो दो याद करें अपन, कौन कौन सा, लुहरादेव याद किए और आपका क्या याद किए, मेहरगढ़, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए एकदम आराम से चलना है, मैपिंग करके सारा चीज याद करा दूंगा कहाँ कहाँ से कौन से साक्ष्य है, लेकिन अभी सिर्फ और सिर्फ विजुअलाइजेशन में जाना है, दिमाग में सारी चीजें सेट करना है, सारी चीजें याद करके आगे बढ़ना है। अगला है नौपाषाण काल। नौपाषाण काल मनुष्य का जीवन स्थिर हो गया, मनुष्य जो है खाद्यान्न फसल वगैरह फसल वगैरह का जो है आपका खेती करना प्रारंभ कर दिया, ठीक है। इस समय की सबसे बड़ी उपलब्धि क्या थी, चक्के का खोज कर लिया मनुष्य, ठीक है। दिखाई दे रहा हो आपको कि मनुष्य जो है स्थायी जीवन बना लिया, मनुष्य का जो है कृषि करना प्रारंभ कर दिया, पहिए का खोज मतलब चक्का याद रखना है, ठीक है, पहिया समझ जाओगे पढ़ोगे तो, व्हील्स इंग्लिश मीडियम वाले, ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़े, यहाँ दिखाई दे रहा है फिर महोदय आ गए हैं कहीं ना कहीं, अब भाई वो तो पुराने हो गए होंगे ना, ठीक है, जनरेशन चेंज हो गया, ठीक। तो यहाँ देखो आपका कौन बैठे चक्का बनाते हुए महोदय, उनके नाती पोता होंगे जी, ठीक है। तो इस प्रकार से समझना है। ये देखो चित्रण भीमबेटका में हुआ, लेकिन चित्रण और बेहतर हो गया। स्थायी जीवन यापन कर रहा है मतलब झोपड़ी बना लिया, ग्रामीण टाइप का जीवन यापन कर, देखो एक्सरसाइज कर रहे हैं। और ये जो है आपकी महोदया क्या कर रही है, फलों का सेवन कर रही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए यहाँ से आता है आपका ताम्रपाषाण काल। ताम्रपाषाण काल से समझना है कि नौपाषाण काल के बाद स्टार्ट हुआ और मनुष्य पत्थर का उपयोग करता था, तांबे की खोज की और जो है आपका क्या चालू हो गया, आपका तांबे का खोज किया और तांबे से जो है बर्तन वगैरह का इस्तेमाल करने लग गए। याद रखना है यहाँ से नवदा टोली, क्या याद रखना है? नवदा टोली, ठीक है। मैंने शायद आपको बताना भूल गया है कि आपका नौ पाषाणकालीन स्थल कौन कौन सा है, तो याद रखिएगा दो याद कर लो। आपका एक हो गया बुर्ज होम, ठीक है, बुर्ज होम याद रख लो। उसके बाद याद रख लो आपका बागौर वाला क्षेत्र, आपका कौन सा? बागौर वाला क्षेत्र और आपका बुर्ज होम वाला क्षेत्र, ये याद रख लिए दो, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ये नक्शे में सारा चीज याद कराऊंगा मैं आप लोगों को, चिंता नहीं करना है, ठीक है। नवदा टोली याद रखना है आपका ताम्र पाषाण, देखो ताम्र ताम्र तांबे के ऐसे साक्ष्य प्राप्त हुए। अब हमारे आते हैं, गोली दागते हैं हम सीधा क्या प्रश्न की ओर। देखो सीधा बनेगा आपको क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व के जनक किसे कहा जाता है? बताया मैंने, भारतीय पुरातत्व के जनक या पिता कहा किसे कहा जाता है? आपका alexander, सर alexander कनिंघम को कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये यहाँ रहा आपका भारतीय इतिहास के स्रोत कौन कौन से हैं। देखिए पुरातात्विक स्रोत, साहित्यिक स्रोत, लौकिक साहित्यिक, लौकिक साहित्य सॉरी लोक संस्कृति दिखाई दे रहा है आपको। तो याद रखिएगा छात्रों कि ये भी सही है, पुरातात्विक खुदाई के द्वारा जितने साक्ष्य प्राप्त हुए वो आपका पुरातात्विक खुदाई के अंतर्गत आते हैं, जो कि ऐतिहासिक दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है, जिससे इतिहास का पता चलता है। यहाँ देखिए साहित्यिक स्रोत, जिसमें आपका धार्मिक ग्रंथ, ठीक है, यात्रा वृत्तांत और आपका लौकिक साहित्य, ये सारे जितने अंतर आते हैं अंतर्गत आते हैं साहित्यिक स्रोत के अंतर्गत। लोक संस्कृति अगर देखें तो लोक संस्कृति, भारतीय लोक संस्कृति बिल्कुल ऐतिहासिक दृष्टिकोण दृष्टिकोण से बहुत मतलब आपका महत्वपूर्ण है, परंपरा के तौर पे चली आ रही है और इसी से हमें बहुत सारे इतिहास का ज्ञान प्राप्त होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण निम्नलिखित विभागों के मंत्रालयों में से किसका संलग्न कार्यालय है? ऑप्शन है संस्कृति, पर्यटन, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, मानव संसाधन विकास। याद रखिएगा संस्कृति विभाग के अंतर्गत आपका आता है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। और याद रखिएगा इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण चीज, मंत्रालय से भी हमें प्रश्न पूछते हैं, मंत्रियों से भी रिलेटेड प्रश्न पूछते हैं कि कौन से मंत्री का कौन सा प्रभार है। तो संस्कृति मंत्री अगर कहा जाए तो कौन है? प्रहलाद सिंह पटेल हमारे वर्तमान के संस्कृति मंत्री हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए संस्कृति विभाग के अंतर्गत आता है। उस, उसके बाद हमारा प्रश्न क्रमांक चार, निम्न में से किस एक पुरा पुरास्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के संस्कृति अवशेष प्राप्त होते हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में डिटेल किया कि मेहरगढ़ से आपका पाषाण काल से इसी में त्रुटि हुई थी, मेहरगढ़ से आपका कहाँ तक के, सॉरी पाषाण काल से आपका कहाँ से तक कहाँ तक के हड़प्पा संस्कृति तक के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। देखो निरंतर जो है प्रश्न पूछा जाता है और आगे SSC वगैरह में भी पूछा गया है प्रश्न। अगला है हमारा भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? शैल चित्र बताया कि पहले स्लाइड में ये आप देखने को मिला होगा, गुफाओं एवं शैल चित्रों के लिए जो है आपका भीमबेटका प्रसिद्ध है। आगे बढ़िए, गैरिक गैरिक मृद भांड, देखो ये याद रखना है, इसको अल्फाबेट ऑफ आपका पुरातत्व कहा जाता है, पुरातत्व का अल्फाबेट कहा जाता है इसे, याद रखिएगा, ठीक है। गैरिक मृदभांड समझते हैं, गैरिक मृदभांड मतलब होता है आपका पॉटरीज, ठीक है। ये देखो यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक, छोटे छोटे बर्तन, मिट्टी के बर्तन जिसकी आपका इसके डिटेलिंग अब करते हैं, कोई बात नहीं अगर नहीं समझ में आ रहा। गैरिक मृदभांड पात्र का नामकरण हुआ था, याद रखिएगा हस्तिनापुर में सबसे पहले बीबी लाल द्वारा, ठीक है, हस्तिनापुर में बीबी लाल द्वारा खोजा गया था पहला गैरिक मृदभांड, जिसका जो है नामकरण उन्हीं के द्वारा किया गया था। इतना याद रखना है, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। आइए डिटेलिंग देखते हैं कुछ इस प्रकार से। ये रहा आपका मृदभांड के प्रकार। मृदभांड जो है वो चार प्रकार से होते हैं। यहाँ देख सकते हैं आपका गैरिक मृदभांड, ठीक है, जो कि आपका हड़प्पा कालीन संस्कृति से संबंधित है। फिर यहाँ देखेंगे आप चित्रित दूषण, जो कि आपका ऋग्वैदिक ईरा से आपका संबंधित है, ऋग्वैदिक काल से। ओसीपी भी कहा जाता है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछता है, ओसीपी किस काल से संबंधित है, तो आपका आपका हड़प्पा संस्कृति से संबंधित है। फिर उसके बाद पेंटेड ग्रे एयर नहीं होगा, ये वेयर होगा, ओके, मिसटाइपिंग हो गया यहाँ, तो आपका क्या हो जाएगा पी जी डब्ल्यू किससे संबंधित है, तो आपका सिंधु, सॉरी आपका आर्य लोग कब थे जी, आपका ऋग्वैदिक काल से, ठीक है। तो आपका उत्तर काल उत्तर काले चमकीले मृदभांड, ये सबसे ज्यादा रासायनिक प्रयोग वाला आपका मृदभांड है, जो कि मानव की जो है सबसे ज्यादा रासायनिक उपयोग में लाई गई खोज के अंतर्गत आता है। चमकीला की चमकीला होने के कारण क्या है आपका, इसमें ज्यादा रसायन रसायन का उपयोग किया गया है। ये महाजनपद काल में देखने को मिला है। उसके बाद इस आपको मिलता है काले लाल मृदभांड, जो सभी जो है काल में इसे देखने को मिला है। मृदभांड को ही क्या कहा जाता है आपका अल्फाबेट कहा जाता है, वर्णमाला कहा जाता है पुरातत्व का, ठीक है। मृदभांडों की खोज बीबी लाल ने की थी, सबसे पहले बताया मैं, ठीक है। नवपाषाण काल से संबंध स्टार्ट होता है आपका मृदभांड के साक्ष्य प्राप्त करना, तो इसीलिए जो है इसे रखा गया है। मनुष्य का प्रथम रासायनिक प्रयोग याद रखना, पहला जानवर कौन, पहला आपका पशु कौन सा पाला, तो आपका कुत्ता। पहला आपकी खोज क्या बताया मैंने, आग। पहला आपका रासायनिक खोज क्या बताया मैंने, आपका मृदभांड, ठीक है, जिसे पॉटरी कहते हैं। तो इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, याद रखना है। अब मृदभांडों की आयु ज्ञात किससे की जाती है, तो थर्मोल्यूमिनेसेंस, थर्मोल्यूमिनेसेंस मेथड द्वारा जो है आपका क्या प्राप्त किया जाता है, मृद भांडों की आयु का ज्ञात किया जाता है। गर्म करते हैं, कुछ कुछ प्रक्रिया करते हैं, साइंटिस्ट नहीं बनना है, याद रखना है सिर्फ क्या आपका थर्मोल्यूमिनेसेंस, ठीक है। उसके बाद है यूरेनियम विधि। यूरेनियम विधि से मैंने बताया स्टार्टिंग में कि पत्थर एवं चट्टान की आयु ज्ञात ज्ञात की जाती है, जिससे ये पता चलता है कि आपका ये किस साल से संबंधित, मतलब किस वर्ष से संबंधित है, तो आपको इससे पता चलता है। यहाँ देखिए कार्बन सी फोर्टीन जो कि indus valley civilization में सबसे ज्यादा उपयोग किया गया है, इसका जीवाश्म का, जीवाश्म की आयु, फॉसिल्स की आयु ज्ञात करने के लिए आपका किसका उपयोग किया जाता है, कार्बन सी फोर्टीन का आयु, मतलब आपका विधि का उपयोग किया जाता है। ये पुरातात्विक खुदाई एवं से खुदाई से संबंधित है, जो आयु ज्ञात करने के लिए किया जाता है, ठीक है। इतना समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हैं। आइए अगला है हमारा विंध्य क्षेत्र के किस शैलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले? याद रखिएगा आपका लेखैया नामक जगह से सबसे ज्यादा, जो कि आपका मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा मानव कंकाल यहाँ से प्राप्त हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त होते हैं। याद रखिएगा भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के साक्ष्य अगर बोलेगा तो तीन रेफरेंस लेना है, जो मैं अभी आप लोग को समझाता हूं। इसके दो प्रश्न रखे गए हैं जो आपको ये प्रदर्शित करेगा कि इसमें गलती नहीं करना है, क्योंकि जो पेपर लेने वाला है ना वो इसी प्रकार से प्रश्न डालता है। ठीक है, तो याद रखिएगा यहाँ इसका आंसर है मेहरगढ़। ठीक है, लेकिन मेहरगढ़ जो है वो सेकंड रेफरेंस है, ये तो आंसर यहाँ हो गया। पहला रेफरेंस रखना है हमें आपका लुहरा देव, जो कि उत्तर प्रदेश में सबसे प्राचीनतम कृषि के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। पहले मेहरगढ़ की खोज की गई थी, लेकिन उसके बाद लुहरा देव से यह पता चलता है कि सबसे पहले कृषि के साक्ष्य यहाँ प्राप्त हुए। तो पहला रेफरेंस क्या लेना है, लुहरा देव लेना है, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। उसके बाद मेहरगढ़, फिर देन लास्ट में आपका कोल्डी हवा जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है उसे लेना है। ठीक है, इतना समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं आइए। अगला है यहाँ, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है? नर्मदा घाटी क्षेत्र बताया हूं, सीधा आंख बंद करके लगाना है। ठीक है, नर्मदा घाटी क्षेत्र। ठीक, आगे बढ़ते हैं आइए। अगला है हमारा मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा है? याद रखिएगा इसमें भी रेफरेंस है, इसमें भी प्रश्न जो है घुमा के पूछेगा। जो प्रश्न को लेने वाला है ना वो आपको देखेगा कि आप सही तरीके से इस पोर्शन को पढ़े कि नहीं पढ़े। तो याद रखिएगा जौ जो है इसका आंसर होगा। अगर जौ दिया है तो पहला रेफरेंस जो है जौ में जाएगा, दूसरा गेहूं में जाना चाहिए, देन तीसरा आपका चावल में आना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा जौ। अगर जौ नहीं दिया है तो गेहूं को लेंगे, और गेहूं नहीं दिया है तो चावल को लेंगे। इस प्रकार के रेफरेंस रखना है हमें क्वेश्चन लेते समय। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, मध्य पाषाणकालीन प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहां मिले हुआ स्थान है। याद रखिएगा आपका पशुपालन का सबसे पहला साक्ष्य प्राप्त होता है आपका आदमगढ़ से, जो कि आपका कौन सा है, मध्य पाषाणकालीन स्थल है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद याद रखना है प्रश्न क्रमांक बारह, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ हुआ था। ठीक है भाई, पशुपालन बताया हूं ना भाई, पशुपालन कब से स्टार्ट हुआ? मध्य पाषाण काल से। ठीक है, सबसे पहला पाला गया जानवर कौन सा था? डॉगी, सॉरी मतलब कुत्ता। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना। प्रश्न क्रमांक तेरह है, उस स्थान का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण मिले। याद रखिएगा मेहरगढ़ से सबसे पहले प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण हमें प्राप्त होते हैं। ठीक, इसका आंसर ये लिया है। बच्चे जो है इसमें ना जाए सर धोलावीरा तो सबसे पहले जो है आपका आ, मतलब हम indus valley civilization सबसे प्राचीन पढ़ते हैं, तो ऐसा नहीं है, सबसे प्राचीन जो है पाषाण काल को ही लेंगे, इधर उधर दिमाग नहीं लगाना है। तो पहला क्या ऑप्शन, हमारा ऑप्शन क्या है, मेहरगढ़। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। अगला है हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह, निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातत्ववेत्ता ने पहली बार भीमबेटका की गुफा को देखा और उसके शैल चित्र का प्रागैतिहासिक महत्व खोजा? तो याद रखिएगा वी एस वाकंकर नाम है इनका, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा जो कि भीमबेटका की सबसे पहली खोज की थी। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक पंद्रह है हमारा, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए। याद रखिएगा, यहाँ देखिए वही प्रश्न फिर से दोहरा दिया मैंने, प्रेफरेंस बताया था, पहला लुहरा देव लेंगे, देन मेहरगढ़ लेंगे, देन कोल्डी हवा लेंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ मेहरगढ़ दिया हुआ, कोल्डी हवा दिया और लुहरा देव तीनों दिया हुआ है, तो पहला रेफरेंस किसमें जाएगा, लुहरा देव में जाना चाहिए, इसका ये आंसर होगा, ठीक है। इसी के साथ छात्रों यहाँ हमारा सेशन पंद्रह क्वेश्चन का कंप्लीट होता है। आज जो पूछे गए प्रश्न है, मैं निवेदन करना चाहूंगा कि छात्र इसका उत्तर जरूर से जरूर दें। यहाँ रहा आपका इसका आज का प्रश्न जो कि कुछ इस प्रकार से है, आसान प्रश्न है और लेकिन इसे जो है सोच और समझ के इसका उत्तर दीजिएगा, ठीक है। इसी के साथ इजाजत चाहूंगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।